नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJA GHAR SANSAR में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं जिन महिलाओं को जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करना है, जिन महिलाओं को कई महीनों से ट्राई करने के बाद भी गर्भधारण नहीं हो पा रहा है, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत नॉलेजेबल साबित हो सकता है। इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा होम रेमेडी बताने वाली हूँ जिसमें ना ही आपको एक रुपये खर्च करने की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही आपको कहीं से कुछ भी लाना है। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नेचुरल तरीका बता रही हूँ फ्रेंड्स, और कई सारी महिला दोस्तों ने इस थ्योरी पे, कंसेप्ट पे कंसीव भी किया है फ्रेंड्स। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होने वाला है। यदि आपकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आती हैं फिर भी आपको कई महीनों से ट्राई करने पे भी कंसीव नहीं हो रहा है फ्रेंड्स, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और जो भी नए व्यूवर्स हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दे ताकि ऐसे ही मोस्ट लेटेस्ट और इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और प्रतिदिन आप ऐसे ही वीडियोस को देख के प्रेगनेंसी जल्द से जल्द कंसीव कर पाएँ। आइए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जल्द से जल्द प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए महिला का गर्भाशय स्वस्थ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कई सारी महिलाओं के रिपोर्ट तो नॉर्मल होते हैं, लेकिन गर्भाशय की कमजोरी की वजह से आप प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पाते हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आपको यूट्रस को विद इन वन मंथ के अंदर प्रिपेयर करना है प्रेगनेंसी गेन करने के लिए, और जो आपका ओवुलेशन का टाइम आता है इसी समय आपको प्रेगनेंसी लग जाएगी फ्रेंड्स। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा नेचुरल तरीका है। इसके लिए आपको केवल एक गिलास पानी लेना है। पानी गुनगुना होना चाहिए। आपको रात को ये तरीका अपनाना है, यानी सोने से पहले आपको गुनगुना एक गिलास पानी लेना है और इसमें मिलाना है आपको फ्रेंड्स सेंधा नमक। जो सेंधा नमक होता है वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल होता है, इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी केमिकल नहीं होती है, इसलिए आपको इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होंगे। आपको केवल एक चुटकी सेंधा नमक इस पानी में मिलाना है और चम्मच से दोनों को मिलाकर छोड़ देना है ओवरनाइट, और आप इसे ढक करके रख दीजिए और सुबह खाली पेट पीना स्टार्ट कर दीजिए। इससे क्या होता है फ्रेंड्स, जो आपका यूट्रस है उसकी लाइनिंग बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर हो जाती है, मजबूत हो जाती है प्रेगनेंसी गेन करने के लिए। साथ ही साथ जिन महिलाओं को पीरियड में परेशानी आती है, पीरियड इनरेगुलर है, रेगुलर नहीं आती हैं, तो ऐसी महिलाओं में क्या होता है कि ओवुलेशन समय पे नहीं होता है। जिन महिलाओं को इनरेगुलर पीरियड की परेशानी होती है उनको साल में छः से सात बार ही पीरियड आते हैं, यानी आपको केवल छः से सात बार ही चांस मिलता है पूरे साल में प्रेगनेंसी कंसीव करने का। इसी वजह से आपके पीरियड अगर इनरेगुलर है तो ये ड्रिंक जो है वो बहुत ही अच्छा मैजिकल ड्रिंक है जो आपके पीरियड को रेगुलर कर देता है। और रेगुलर अगर पीरियड जिन महिलाओं के हो जाते हैं या आते हैं उन्हें पूरे साल में ग्यारह बार चांस मिलता है प्रेगनेंसी गेन करने का। तो इससे आपकी फर्टिलिटी बहुत अच्छे से बूस्ट हो जाएगी, यानी आपके गर्भधारण करने के चांसेस बहुत हाईली बढ़ जाएंगे। अगर आपकी पीरियड रेगुलर हो जाती है तो आप साल में ग्यारह बार गर्भधारण के लिए तैयार हो सकती हैं, यानी कि आपका ओवुलेशन जो है वो हर महीने आएगा और बिल्कुल टाइम से आएगा।
सेकेंड चीज़ ये होती है फ्रेंड्स कि जो नमक होती है, इसमें इतनी अच्छी मात्रा में मिनरल्स पाए जाते हैं कि आपके शुगर लेवल को, ब्लड प्रेशर को, हर एक चीज़ को कंट्रोल में करता है। साथ ही साथ आपको लीवर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो ये इसे बहुत ही आसानी से रिलीज करता है। अगर आपके शरीर में किसी भी प्रकार के रिप्रोडक्टिव सिस्टम से संबंधित समस्या है तो ये ड्रिंक उसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छे से हेल्प करती है फ्रेंड्स। साथ ही साथ जो एंजाइम्स होते हैं जो हमारी बॉडी को रिपेयर करने का काम करते हैं, जो अशुद्धियों को निकालते हैं, तो वो सारी चीज़ें भी बहुत आसानी से हो जाती है और जो पाचन तंत्र है वो बहुत ही अच्छे से आपका वर्क करता है। कई सारी महिलाओं को गैस बनने की परेशानी आती है, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है, जिसकी वजह से अगेन आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ता है और हार्मोन डिसबैलेंस हो जाता है। तो जो सेंधा नमक है इसमें 100% नेचुरल ऐसे तत्व होते हैं कि वो आपके स्ट्रेस लेवल को भी कम करता है। जिन महिलाओं को नींद नहीं आती है, उन नींद ना आने की परेशानी से ग्रसित होती हैं, तो ये आपके मस्तिष्क को रिलैक्स करता है। जो तंत्रिका तंत्र होती है इसकी प्रणाली बहुत ही अच्छे से कर देता है। तो सेंधा नमक 100% नेचुरल तरीका है आपकी इनफर्टिलिटी समस्या को दूर करने का। इसे रेगुलर बेस पे लेना स्टार्ट करिए। आपको डेली मॉर्निंग के समय खाली पेट लेना है इस पानी को और इससे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कई सारी महिलाओं ने वन मंथ के अंदर कंसीव किया है। तो फ्रेंड्स प्लीज इस टिप्स को जरूर मानिएगा और आज से ही इस ट्रिप टिप्स को फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए, बहुत ही अच्छा वर्क करेगा आपके ऊपर भी। और फ्रेंड्स अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। साथ ही साथ ओवुलेशन ट्रैक करने की कोशिश करें। ओवुलेशन के दौरान ही आप कांटेक्ट में रहें तो आपको बहुत जल्दी प्रेगनेंसी गेन हो जाएगी। ओवुलेशन के ऊपर बहुत सारे मेरे वीडियोज़ हैं जो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। इससे आपको नॉलेज मिलेगा कि आपको कैसे इनरेगुलर पीरियड में या रेगुलर पीरियड में ओवुलेशन को ट्रैक करना है। अगर आपकी 28 डेज की या 30 डेज की पीरियड साइकिल है तो फ्रेंड्स आपको ग्यारहवें दिन से ट्राई करना है अल्टरनेटिव बेस पे। ये एक नेचुरल होता है ओवुलेशन का पीरियड, लेकिन इनरेगुलर है तो कई सारे ऐसे सिम्टम्स आते हैं आपकी बॉडी में जिसको आप मैच करके समझ सकती हैं कि आपका ओवुलेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है, या फिर आप मार्केट जो ओवुलेशन किट मिलते हैं मार्केट्स में उसको भी लेकर के आप ये टेस्ट कर सकती हैं घर पे। तो आई रियली होप आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। सारी वीडियोस की वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देखना स्टार्ट करिए। कौन सी टिप और ट्रिक आप पे सूट कर जाएगी, आपके लिए बेनिफिशियल हो जाएगी या आप भी अनुमान नहीं लगा सकती हैं। आई रियली होप आप बहुत जल्दी कंसीव कर ले फ्रेंड्स। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को लाइक करें और उसके बाद सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दे फ्रेंड्स। हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों। Take care.